शेयर की तमाम कबरे देखने के लिए वाइस आप पानीबद को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अपने खेट में यह उपो रहे थे और यह उपोने के बाद वो नाने के लिए जमना के नजदीक गया है मामला है पानी पर जिली की समालखा करस्बेका जहां पर गाउं हत्वाला के रहने वाले एक यूबक की गोली मार कर हत्या कर दी गई मृतक गाउं के ही पुर्व सर्पंच निरस्तियागी और फटाटू की हत्या के मामले में जिल से जमानत पर बाहर आया पा था वारदात किसने और क्यों की है अभी तक इस पष्ट नहीं हुआ है गटना सोमवार दुपहर की समय की है उसे गोली तब मारी जब वो खेत में बनी खोद में नहा रहा था गोली किसने और क्यों मारी अभी तक इसका फिलहाल पता नहीं लग पाया है गटना की सुचना के बाद हाला की पुलिस भी मौके पर पहुची थी पुलिस अलग-अलग एंगल से मामले की जांच कर रही है महिश्यव को पोस्टमाटम के लिए पानी पत की सिविल अस्पताल में पिजबाया गया तबाला गाओं में एक ललीत नाम के लड़के की डेथ हुई है जिस संबन में उसके बतीजे ने बताया है कि मैं उसके साथ गया हुआ था और कोई अन्नोन आदमी उसको गोड़ी मारके भागे है इसको चर्रे लगे हुए है अभी पोस्टमाटम होने पर क्लियर हो जाएगा भाट खेत में जमना के किनारे अथवाला गाओं के जो खेत हैं वहां की गटना है यह करीब 6-7 मीने पहले जमानत पर आया है मिली जानकारी के नुसास मालखा के गाओं हतवाला के रहने वाला ललित सौंबार सुभा यमना पार खेत में के आफ़ा था वो यहां यमना खादर में लगने वाले खेत में गेहू की विजाए के लिए आया पथा दोपहर में उसी गोली मारनी की सूचना मिलने पर पईजन उसी लिग कर आये लेकिन रास्ते में ही ललित नी दम तोट दिया शव को घर लाने के बाद सूचना पुलिस को दी गई बतादे की एक जन्वरी 2014 को हत्वाला की सरपंच नीरज त्यागी और फृट टाटू की डिकाडला वहत्वाला के बीच घेर कर हत्या कर दी गई थी इस मामले में कोट नी 16 लोगों को सजा सुनाई थी मामले में मिरेतक ललित त्यागी भी अभियुक्त था जो की कुछ समय पहले ही हाई कोट से जमानत पर आया था ललित की हत्या की बाद से परिजनों की आस्वू थमने के नाम नहीं ले रही है कि दरबंटी थे साथ में और जैसे उन से ही पता लगया वह यह अपने खेट में यह उपो रहे थे और यह उपोने के बाद वह नाने के लिए जमना के नजदीक गया है चाहिए और माई यह गठन होई रहते हैं जो अभी सके लगी गोड़ी वगएर है फिर वह उन्हों नें इसको उठाए है दो तीन आदमी बागते दस बारा निशान है शरीर के दस बारा निशान है वह पतनी गोड़ी है चर्ड़े लग रहे है क्या है क्या है क्या लेक्ट नहीं वह जब तक लेकर आई थे उस्पीटल में रस्टे में मोट होगी मही थाना पर भारी इंस्पेक्टर का कहना है कि हत्या किसने की है अभी कोई पता नहीं चल पाया है अलग-अलग एंगल से मामले की जांच कर रही है वोईसो पानी पतकली परदी पांचाल के साथ कुलवन्द सिंग